Okay, so welcome to the channel of DEPTH OF BIOLOGY. आज हम स्टार्ट करने वाले हैं organic chemistry unit third third semester reaction of fat and oil, हमारा दूसरा टॉपिक, ठीक है। तो चलो बिना देर किए आ जाओ मेरी फोन की स्क्रीन पे और जो मैं बोल रहा हूँ ध्यान से सुन लेना। इस लेक्चर के बाद आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो चलो आ जाओ मेरी फोन की स्क्रीन पे, reaction of fat and oil खत्म करते हैं।
ओके, तो आप आ गए हो मेरी फ़ोन की स्क्रीन पे। अपन चल रहे हैं ड्राई में, और ड्राई में आज हम स्टार्ट करने वाले हैं reaction of fats and oil, ठीक है। तो आपको पांच तरह की रिएक्शन पढ़नी है। सबसे पहला Hydrolysis, जिसको आप बोलोगे saponification, फिर देखो hydrogenation, फिर है हाइड्रोजिनोलाइसिस, चौथा है रेंसिडिफिकेशन और पांचवा है ड्राइंग। तो इस लेक्चर को ध्यान से सुन लेना, यहाँ जो मैंने नोट्स बताए हैं उनको ध्यान से नोट डाउन कर लेना। इस लेक्चर के बाद आपको किसी और लेक्चर की ज़रूरत नहीं पड़ेगी reaction of fats and oils पे, ठीक है। तो चलो एक एक करके देखते हैं। सबसे पहला है Hydrolysis. Hydrolysis बोल लो या saponification बोल लो, इसमें क्या करना है, सबसे पहले आपको फैट लेना है या ऑयल लेना है, फिर उसमें आग लगा देनी है। क्या बात कर रहे हो सर, फैट या ऑयल ले लें और आग लगा दें? हाँ भाई, in the presence of acid, in the presence of alkali, जो तेरा मन हो, ठीक है। फैट और ऑयल ले तू, जैसे मान लेते हैं फैट ले लिया, ऑयल ले लिया, आग लगा दे, मतलब हीट का साइन दे दे एसिड और बेस की प्रेजेंस में, ठीक है। जब तू इसको बॉईल करेगा ना in the presence of N A O H या के ओ एच, ठीक है, जब तू फैट और ऑयल को बॉईल करेगा मतलब आग लगाएगा in the presence of N A O H या के ओ एच, तो क्या होगा, the product are N A और K salts of long chain fatty acid, ठीक है। क्या बनेगा प्रोडक्ट, लॉन्ग चेन बनेगी या तो सोडियम की या पोटेशियम की, और ये जो लॉन्ग चेन होती है इसको हम क्या बोलते हैं, सोप। सोप क्या है एक्चुअल में, लॉन्ग चेन ऑफ सोडियम और पोटेशियम, ठीक है। और इस रिएक्शन को हम बोलते हैं saponification. तो इस रिएक्शन को saponification क्यों बोलते हैं, क्योंकि यहाँ पे सोप का फॉर्मेशन होता है, और सोप क्या है, सोडियम और पोटेशियम की लॉन्ग चेन। और ये कहाँ से आई, क्योंकि अपन ने बॉइल किया है इसको एन ए ओ एच और के ओ एच के साथ, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, Hydrolysis में इसको बोलते हैं saponification, यहाँ पे सोप का फॉर्मेशन होता है। चल इसके रिएक्शन देख लेते हैं। अब ये देख इतने सारे कार्बन है तो डरने की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है। मेरी मन में कितने कार्बन लगाऊं, ये कार्बन कार्बन कार्बन, मेरा मन यार मैं कितने लगा दूं, डरने की क्या बात है, ठीक है। अपने को पता है थ्री एन ए ओ एच के साथ रिएक्शन करा रहे हैं, एन ए ओ एच बोल लो या यहाँ पे के ओ एच ले लो, एक ही बात है, कुछ जो तुम्हें लेना हो ले लो। मैंने एन ए ओ एच ले लिया, ठीक है। रिएक्शन करके देखते हैं। अब देखो यार आजकल ब्रेकअप जो है कॉमन सी बात है, जरा सी मिसअंडरस्टैंडिंग हुई, मेरे को तो बोलना भी नहीं आता क्योंकि मेरे तो गर्लफ्रेंड भी नहीं है, जरा सी मिसअंडरस्टैंडिंग हुई तो ब्रेकअप, ठीक है। एन ए ओ एच में मिसअंडरस्टैंडिंग हुई, ये एच बोला कि मैं जा रहा हूँ तो पहली फुर्सत में निकल, ये एच कहाँ जाएगा, इस सी एच टू ओ से इसको प्यार हो गया तो ये एच भागा भागा आया इसके पास, और ये C double one O R जो है पहली फुर्सत में निकल रहा है, ये भी पहली फुर्सत में निकल रहा है, दोनों पहली फुर्सत में निकल रहे हैं, दोनों को इनसे भी प्यार हो गया, ये एच भागा भागा इसके पास गया, तो हुआ क्या, ये एच ने कर लिया इससे मिलन, ठीक है, सी एच टू ओ एच, क्या बात है सर, मजे आ गए, और नीचे सबसे मिलन हो गया, तीन है क्योंकि ये तो तीन से मिलन हो जाएगा, ये मिलन हो गया, और ये पहली फुर्सत में ये जो निकल रहा है, ये पहली फुर्सत में जो निकल रहा है, साथ में इन दोनों ने बना लिया बॉन्ड, बन गया R C double bond O N A, ठीक है। तो कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए, नॉर्मल सी बात है, ठीक है। तो यहाँ ये जो बना R C double bond O N A, ठीक है, तो ये सोडियम की लॉन्ग चेन बन गई, और सोडियम की लॉन्ग चेन को मैंने ऊपर डेफिनेशन में बताया था क्या था सर, सोप था, और इस प्रोसेस को बोलते हैं saponification. मुबारक हो, प्रोसेस हो गई सर, saponification हो गया, ठीक है। अब देखो ये एग्जाम्पल दे रखा है, यहाँ पे जेड एन ओ कैटेलिस्ट की तरह यूज़ कर रखा है, कोई भी ऑयल और फैट मैंने ले रखा है और उसको सुपर हीटेड स्ट्रीम कर दिया, ठीक है। मैंने बोला था ना ऊपर एसिड ले लो, एल्कलाइल ले लो, ठीक है, या फिर सुपर हीटेड स्ट्रीम। तो ये एसिड हो गया, ये एल्कलाई हो गया, या फिर super heated, super heated stream हम कर रहे हैं। तो देखो जेड एन ओ कैटेलिस्ट ले लिया, कुछ भी नहीं है, सब कॉमन सा है। वापस जो है यहाँ पे क्या होगा, एच को जो है प्यार हो जाएगा, मतलब सी एच टू ओ एच, ठीक है, और जो बचा हुआ है वो ज्वाइन हो जाएगा और रिलीज हो जाएगा। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे अपन ने लिख दिया थ्री, क्यों? क्योंकि यहाँ पे सारे कार्बन सेम थे, ठीक है, ये C double bond O R R R R, तीनों आर सेम थे, पर यहाँ पे अपन थ्री नहीं लिख सकते क्योंकि ये तीनों आर डिफरेंट है, ये आर है, ये आर डैश है, ये आर डबल डैश है, ठीक है। तो इनको अलग अलग करके लिखेंगे क्योंकि ये सब अलग अलग है, इनको साथ में नहीं लिख सकते अपन, ठीक। चलो अगला देखते हैं hydrogenation. अब देखो नाम से पता लग रहा है hydrogenation, मतलब हाइड्रोजन को ऐड करना है, एडिशन ऑफ हाइड्रोजन, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा, अनसेचुरेटेड को अपन बनाएंगे सेचुरेटेड, अनसेचुरेटेड को क्या बनाएंगे अपन, सेचुरेटेड। और जिसे पता नहीं हो अनसेचुरेटेड क्या होता है, मतलब कार्बन कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड या फिर ट्रिपल बॉन्ड, उसको हम क्या बोलेंगे, अनसेचुरेटेड। और कार्बन कार्बन के बीच में अगर सिंगल बॉन्ड तो उसको हम बोलेंगे सेचुरेटेड। तो अनसेचुरेटेड से सेचुरेटेड में हम कन्वर्ट कर रहे हैं, मतलब हम कर रहे हैं hydrogenation, मतलब एडिशन ऑफ हाइड्रोजन। मेरे को एक बात बताओ, सिंपल सी बात है भाई, सिंपल सी, कार्बन कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड है, ठीक है, और इसको अपन चेंज कर रहे हैं कार्बन कार्बन के बीच में सिंगल बॉन्ड, ठीक। कैसे चेंज होगा सर, हाइड्रोजन ऐड कर दो, और जैसे ही हाइड्रोजन ऐड करोगे ये बॉन्ड ब्रेक होगा, इसके पास हाइड्रोजन आ जाएगा, तो फिर ये क्यों डबल बॉन्ड बनाएगा सर, बिल्कुल सही बात है। तो अपन अनसेचुरेटेड को सेचुरेटेड में कन्वर्ट कर रहे हैं, सीधी सी बात है, ठीक है। अब जैसे देख, vegetable oil triglyceride of unsaturated fatty acid, जैसे लिनोलेनिक एसिड, ठीक है, ओलिक एसिड, ये कल अपन ने देखा था एसेंशियल फैटी एसिड में, ठीक है। On catalytic hydrogenation at lower pressure, hydrogen add across the carbon carbon double bond of fatty acid. क्या कहना चाह रहा हूँ मैं, मतलब भैया लो प्रेशर पे मैं क्या कर रहा हूँ, कार्बन डबल बॉन्ड कार्बन में हाइड्रोजन को ऐड कर रहा हूँ, इस प्रोसेस को हम क्या बोल रहे हैं, hydrogenation. कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। This result in the formation of saturated glycerides, ठीक है। हाँ भाई हमने देखा अनसेचुरेटेड से बनेगा क्या, सेचुरेटेड ही तो बनेगा, ठीक। Now when unsaturated converted into saturated, here solid fat form at room temperature also known as hardening. मतलब क्या हो रहा है, जब अनसेचुरेटेड सेचुरेटेड में कन्वर्ट हो रहा है तब एक सॉलिड फैट फॉर्म हो रहा है एट रूम टेम्परेचर, उसको हम बोल रहे हैं हार्डनिंग। तो हार्डनिंग आपको पूछे तो बोल देना अनसेचुरेटेड से जब सेचुरेटेड में कन्वर्जन होता है तब एक सॉलिड फैट फॉर्म होता है रूम टेम्परेचर पे, उसी को हम क्या बोलते हैं, हार्डनिंग बोलते हैं, ठीक है। अब देखो यहाँ एग्जाम्पल दे रखा है, भले ही मैं पचास कार्बन लगा दूँ, डरने की तो कोई बात ही नहीं है, मेरा मन में पचास कार्बन लगा दूँ, ये कार्बन कार्बन कार्बन, तो क्या दिक्कत है, ठीक है। यहाँ पे लिखा हुआ है C H two O, C double bond O, C H two seven, C H double bond C H, C H two seven, C H three, कितने लगा दो ना, कोई दिक्कत नहीं है। अपन को क्या करना है सर, डबल बॉन्ड को तोड़ना है और सिंगल बॉन्ड बनाना है। डबल बॉन्ड कहाँ है सर, ये रहा, मिल गया, पकड़ लिया, ठीक है।
अब ये बात ध्यान रखना, यहाँ पे आपको निकल का यूज़ करना है, ठीक है। hydrogenation में आपको किसका यूज़ करना है, निकल का यूज़ करना है। आग तो लगानी है, आग तो हर जगह लगानी है, बिना आग लगाए तो कैसे टूटेगा, समझ रहा है, आग लगानी पड़ती तोड़ने के लिए, बहुत समझदार हो गया तो आजकल, ठीक है। तो जैसे ही हाइड्रोजन को पता पड़ा कि यहाँ आग लग चुकी है, मतलब मामला क्लियर है, ठीक है। तो ये हाइड्रोजन उठ के आया इसके पास, ये हाइड्रोजन उठ के आया इसके पास कि भैया तुम लड़ो मत, आग मत लगाओ, हम तुम्हारी मदद कर देंगे। तो यहाँ पे क्या हुआ, डबल बॉन्ड जो है कन्वर्ट हो गया सिंगल बॉन्ड में, सीधी सी बात है। तो अब क्या हो रहा था, देखो प्रोडक्ट क्या बनना चाहिए, देखो एज इट इज़ बनाओ, C H two C H two O O C double bond O C double bond O, ठीक। अभी तक कोई चेंज नहीं हुआ sir. C H two seven है सर यहाँ, और यहाँ आपने लिख दिया सी एच टू सिक्सटीन, ऐसा कैसे भाई? एक बात बता, सात सात सर चौदह, सातों सात चौदह, अब ये भी सी एच टू हो गया क्योंकि हाइड्रोजन आ गया, ये भी सी एच टू हो गया क्योंकि हाइड्रोजन यहाँ से आ गया, तो चौदह और पंद्रह और सोलह, सात सात चौदह पंद्रह सोलह, तो मैंने इसको लिख दिया सी एच टू सिक्सटीन और इसके पीछे लिखा हुआ है C H three, as it is मैंने लिख दिया सी एच थ्री। आराम से देख ले, क्रॉस चेक कर ले, मैं गलत नहीं बोल रहा हूँ, बिल्कुल सही बात है, ठीक है। तो रिएक्शन से क्या हो गया, प्रोडक्ट बन गया, ये hydrogenation है, अच्छे से पढ़ लेना, याद कर लेना। चलो आगे चलते हैं। देखो रिएक्शन साइड क्या था, ग्लिसरल ट्राई ओलिएट, ठीक है, और प्रोडक्ट साइड क्या था ये, ग्लिसरल ट्राई एस्टरेट, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हुआ, देखो मेल्टिंग पॉइंट में काफ़ी फर्क आया, इधर है माइनस सेवनटीन डिग्री, इधर है फिफ्टी फाइव डिग्री। ये एक वेजिटेबल ऑयल था रिएक्शन साइड, और जो प्रोडक्ट हमारा बना वो सॉलिड फैट था, तभी तो हम प्रोसेस को क्या बोलते हैं, हार्डनिंग। समझ में आ गई तुम्हें, क्योंकि सॉलिड फैट बन रहा है एक रूम टेम्परेचर पे, ठीक। अब देखो hydrogenolysis, hydrogenation and cleavage at high pressure, वो क्या था, लो प्रेशर, ये क्या है, high pressure and temperature. The ester group of triglyceride reduces with the help of copper chromite catalyst. क्या बोलेगा, कॉपर क्रोमाइट कैटलिस्ट। तो हाइड्रोजिनोलाइसिस में क्या करना, हाँ सर हाई प्रेशर रखना है, हाई टेम्परेचर रखना है, ठीक है, और आपका ये कैटलिस्ट लेना है कॉपर क्रोमाइट कैटलिस्ट। सर इससे होगा क्या, हाई टेम्परेचर भी रख दिया, हाई प्रेशर भी रख दिया और कॉपर क्रोमाइट कैटलिस्ट भी ले लिया, तो इससे क्या होगा, the ester group of triglyceride reduces with the help of copper chromite catalyst. तो एस्टर ग्रुप जो है ट्राइग्लिसराइड का वो क्या हो जाएगा, रिड्यूस हो जाएगा। यही तो करना है हमें हाइड्रोजिनोलाइसिस में। तो the reaction give glycerol and long chain primary alcohol. ये रिएक्शन क्या देता है, ग्लिसरॉल देता है और लॉन्ग चेन प्राइमरी अल्कोहल देता है, ये बात ध्यान रखना। चलो रिएक्शन देखते हैं, कुछ भी नहीं है, देखो वापस कार्बन कार्बन कितने लगा दो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। आपको यहाँ पे क्या यूज़ करना है, C U C R two O four, ठीक है। तो सेम वही है, हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन को पता लगा आग लग रही है, ब्रेकअप होने वाला है, मैं जाके अटैच हो जाता हूँ, मतलब सी एच टू ओ एच, ये C H two O H, C H O H, C H two O H, same as it is बन गया, ये ग्लिसरॉल की स्ट्रक्चर है, ठीक है। अब जो बचा कुचा है वो निकल रहा है, ठीक है, C H two ten, C H three, ठीक है, और सी डबल बॉन्ड ओ, और इसके पास भी एच आ जाएगा, ठीक है। तो ऐसे ये बन जाएगी इधर स्ट्रक्चर, इसको बोलते हैं लोराइल अल्कोहल, ठीक है। कुछ नहीं करना, इधर उधर तोड़ के जोड़ना है, बाकी सब कुछ सेम है। स्ट्रक्चर भले दिखने में खतरनाक होगी पर ऐसे कुछ खतरनाक नहीं है, ठीक है। सिर्फ तोड़ना जोड़ना ही तो है, वो तो हमें आता है सर, तोड़ते रहता हूँ, ठीक है। अब देखो रेंसिडिफिकेशन, On long storage and contact with moist air और sunlight oil and fat are undergo decomposition. मान लो मैंने ऑयल या फैट रखा हुआ है यहाँ पे, ठीक है, या तो लंबे समय तक रखा हुआ है तो ये खराब हो जाएंगे, ठीक है, इस प्रोसेस को बोलेंगे रेंसिडिफिकेशन। और जो ऑयल और फैट खराब हुए हैं उसको हम बोलेंगे रेंसिड, ठीक है, तो जो खराब हुआ है उसको बोलेंगे रेंसिड और इस प्रोसेस को बोलेंगे रेंसिडिफिकेशन। और फैट और ऑयल क्यों खराब हो रहे हैं, या तो मैंने लंबे समय तक रख दिया या फिर मैंने धूप में लंबे समय तक रख दिया, ठीक है, मतलब सनलाइट की प्रेजेंस में रख दिया, या फिर मैंने मॉइस्ट एयर की प्रेजेंस में रख दिया। आपने देखा होगा कभी आप ब्रेड रख के जा रहे हो और दो दिन बाद देखोगे तो उस पर फफूंद हो जाएगी, फंगस ग्रो कर जाएगी, ठीक है, तो इसी प्रोसेस को बोलते हैं हम रेंसिडिफिकेशन। और जो फैट एंड ऑयल ख़राब हुए हैं उन्हें हम बोलेंगे रेंसिड, ठीक है। तो रेंसिडिफिकेशन क्या करेगा, अच्छा टेस्ट देगा क्या आपको? बिल्कुल ख़राब टेस्ट देगा, ठीक है, सोर टेस्ट देगा, गंदी गंदी स्मेल देगा, ठीक है। The process is known as rancidification. और जो ऑयल और फैट ख़राब हुए हैं नोन एज रेंसिड, ठीक है, ये बात ध्यान रखना। अब देखो रेंसिडिफिकेशन क्यों क्यों हो रहा है, देखो एक तो ऑक्सीडेटिव रेंसिडिफिकेशन होता है, एक होता है हाइड्रोलाइटिक रेंसिडिफिकेशन, एक होता है एंजाइमेटिक Hydrolysis. तीन तरह से रेंसिड होता है, ठीक है, फैट एंड ऑयल। अब देखो पहला क्या है, involve the oxidation of carbon carbon double bond in fat and oil to produce volatile carboxylic acid, aldehyde और कीटोन is formed. सीधी सी बात है, यहाँ पे क्या होगा, कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड जो है वो टूटेगा और क्या बनेगा, कार्बोक्सिलिक एसिड, एल्डिहाइड और कीटोन, जिसकी वजह से वो खराब हो जाएगा। ऑक्सीडेटिव हो रहा है, क्या हो रहा है, ऑक्सीडेटिव, नाम से पता लग रहा है। This occur in only unsaturated triglyceride. अरे भाई अनसेचुरेटेड होगा तभी तो टूटेगा बॉन्ड, ठीक है। अब देखो वैसे ही हाइड्रोलाइटिक रेंसिडिफिकेशन दे रखा है, ज़्यादा कुछ खास है नहीं जो मैं बताऊं आपको, इसकी डेफिनेशन देख लेना, ठीक है। आगे चलते हैं एंजाइमेटिक Hydrolysis. अब यहाँ पे क्या हो रहा है, देख मान ले मैंने रखा हुआ है या तो कोई फैट या फिर मैंने रखा हुआ है या तो कोई ऑयल, ठीक है। अब ये आ गए माइक्रो ऑर्गेनिज्म घूमते घुमाते, ये दोनों दादा आ गए माइक्रो ऑर्गेनिज्म घूमते घुमाते और मेरे फैट को क्या करते हैं, अनप्लीजेंट ऑर्डर प्रोवाइड करते हैं, मतलब बदबू प्रोवाइड करते हैं, एकदम सड़ी सी बदबू, ठीक है। आ रही है क्या, आ रही है तो नहा के आ भाई, ठीक है, नहाने जाओ पहले। तो अनप्लीजेंट ऑर्डर ही प्रोवाइड करते हैं और टेस्ट अनप्लीजेंट कर देते हैं, किसका, फैट का। कौन, माइक्रो ऑर्गेनिज्म। इस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, एंजाइमेटिक Hydrolysis, ठीक है। ये क्या करते हैं माइक्रो ऑर्गेनिज्म, थू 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 थू, मतलब एंजाइम सिक्रेट करते हैं। तो सर थूकते हैं क्या, नहीं नहीं भाई, एंजाइम सिक्रेट करते हैं, मेरा बताने का तरीका है थू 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 थू, मान ले यार ये है, ये थू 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 कर रहे हैं इस पर, ठीक है, फैट एंड ऑयल पे, तो वो क्या हो गया, एंजाइमेटिक Hydrolysis. अब देखिए यहाँ पे एग्जांपल भी दे रखा है, butter get rancid due to production of butyric acid, ठीक है। जो बटर होता है वो रेंसिड, रेंसिड मतलब ख़राब हो जाता है। क्यों ख़राब हो जाता है, क्योंकि वहाँ पे प्रोडक्शन हो जाता है ब्यूटायरिक एसिड का। ये एग्जाम्पल है एंजाइमेटिक Hydrolysis का। चलो आगे चलते हैं। अब देखो ड्राइंग। अब देख यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, ध्यान से सुनना, हाईली अनसेचुरेटेड ऑयल, ठीक है। मान लें यहाँ पे मैंने कोई ऑयल ले लिया जो कि कैसा है, हाईली अनसेचुरेटेड है, मतलब कार्बन कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड पहुंच जाता है, ठीक है। हाईली अनसेचुरेटेड ऑयल है, अगर मैं उसको एक्सपोज कर दूं एयर के कॉन्टेक्ट में, यहाँ हवा चल रही है और मैंने रख दिया यहाँ पे क्या, हाईली अनसेचुरेटेड ऑयल, तो अब क्या होगा, इसका ऑक्सीडेशन होगा, इसका पॉलीमराइजेशन होगा। क्या होगा, इसका ऑक्सीडेशन होगा और इसका पॉलीमराइजेशन होगा। किसका? हाईली अनसेचुरेटेड ऑयल का। जब मैं उसको एयर के प्रेजेंस में रख दूंगा तो उसका ऑक्सीडेशन होगा और पॉलीमराइजेशन होगा और उस पर एक थिन वाटर प्रूफ फिल्म, ठीक है। तो इस प्रोसेस को तो अपन ने बोल दिया ड्राइंग। ये जो पूरी प्रोसेस हुई जिसमें हाईली अनसेचुरेटेड ऑयल का क्या हुआ, ऑक्सीडेशन और पॉलीमराइजेशन हुआ, ठीक है, थिन वाटर प्रूफ फिल्म बनी, इस पूरी प्रोसेस को तो हमने बोल दिया ड्राइंग। और जिस ऑयल के साथ ये हुआ, जो ऑयल यहाँ पे था, जिस ऑयल के साथ ये सब हुआ ऑक्सीडेशन और पॉलीमराइजेशन, उस ऑयल को हमने क्या बोल दिया, drying oils, ठीक है। तो drying oils अलग है और ड्राइंग जो है अलग है। ड्राइंग तो पूरी प्रोसेस को बोल रहे हैं, drying oils जिसका जो ऑक्सीडेशन हुआ पॉलीमराइजेशन हुआ उसे बोलते हैं, ठीक है। तो drying oil are use to make paint, यहाँ पे लिखा हुआ है मैंने, ठीक है। लिनसीड ऑयल, टर्निंग ऑयल, ठीक है, are drying oil that can use in oil based paint, ठीक है। तो ये भी बात आपको ध्यान रखनी है। अब देखो drying oils और नॉन drying oils में क्या फ़र्क है। drying oils जो होते हैं, अब देखो ये क्या करते हैं, सॉलिड इलास्टिक फिल्म बना लेते हैं, ठीक है। साथ ही साथ गुड drying oils जो होते हैं वो ड्राई हो जाते हैं फोर टू फाइव आवर में। तो ये दोनों बात आपको ध्यान रखनी है। एक तो सॉलिड इलास्टिक फिल्म बना लेते हैं, ये जो है ड्राई हो जाते हैं फोर टू फाइव आवर में। इसका एग्जाम्पल है, बेस्ट एग्जाम्पल लिनसीड ऑयल, जो कि रिच होता है लिंडेनिक एसिड में, जो कि अनसेचुरेटेड होता है, ठीक। इधर देखो नॉन drying oils, ये सेचुरेटेड भी हो सकते हैं, अनसेचुरेशन भी हो सकते हैं, कोई भरोसा नहीं है इनका, ठीक। साथ ही साथ when they expose to light and air they get rancid, ये खराब हो जाते हैं, ठीक है। तो नॉन drying oils जो है खराब हो जाते हैं, इधर तो भैया सॉलिड इलास्टिक फिल्म बन जाती है, ड्राई हो जाते हैं फोर टू फाइव आवर में, ठीक है। तो नॉन drying oils का एग्जाम्पल देख लो, ऑलिव ऑयल या फिर आलमंड ऑयल। तो ये था आज का आपका लेक्चर जिसमें हमने पांच तरह की रिएक्शन पढ़ी, ठीक है। तो इस लेक्चर से रिलेटेड किसी को कोई डाउट हो तो मेरे को कमेंट सेक्शन में कमेंट कर देना। Thank you so much, thanks for watching, keep support, thank you.